नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज आप लोगों के लिए मैं ये प्यारा सा मेकअप लुक लेकर के आई हूँ, आप देख सकते हैं। और इस लुक को मैंने क्रिएट किया है बहुत ही सिंपल स्टेप्स के साथ। मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे वीडियोस ऐसे हों जो आप आसानी से समझ सकें और ऐसे लुक्स क्रिएट कर सकें जो कि क्रिएट करना सिंपल हो और जो देखने में भी बहुत ही प्यारे लगें। तो आइए चलते हैं मेरे वीडियो पे और देखते हैं कि इस प्यारे से लुक को मैंने किस तरीके से क्रिएट किया है। मेकअप स्टार्ट करने से पहले अपने फेस को मॉइस्चराइज़ ज़रूर कर लें, इससे आपकी स्किन की जो ड्राइनेस है वो ख़त्म हो जाएगी और आपके मेकअप का जो फिनिश है वो काफ़ी अच्छा आएगा। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ बायोटिक का बायो कोकोनट मॉइस्चराइज़र। ये बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र है, बहुत ही क्रीमी है, आपकी स्किन को डीपली नरिश्ड रखता है, मॉइस्चराइज रखता है, जिससे आपकी स्किन सॉफ्ट हो जाती है और आपके मेकअप का फिनिश काफ़ी अच्छा आता है। आपको क्रीम को अच्छे से मसाज करते हुए अप्लाई करना है जिससे ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए आपकी स्किन में। यहाँ पे फिर मैं यूज़ कर रही हूँ Mama Earth का sunscreen. काफ़ी अच्छा sunscreen है, मैंने बहुत सारे वीडियोस में इसे यूज़ किया है। इसे डॉट डॉट करते हुए सबसे पहले अपने पूरे फेस पे मैं लगा लूँगी और फिर फिंगर टिप्स की हेल्प से इसे भी हल्का सा मसाज करते हुए मैं अप्लाई करूँगी। Mama Earth के प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे हैं, हर्बल हैं, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। इसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, आ, मैंने ज़्यादा प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं किया है, मुझे इसका sunscreen काफ़ी पसंद है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ Nybae का फेस प्राइमर। काफ़ी अच्छा फेस प्राइमर है और आपकी स्किन के जो पोर्स हैं उसे ये टेम्परेरी क्लोज़ कर देता है ताकि जो मेकअप के हार्मफुल केमिकल्स हैं उससे आपकी स्किन प्रोटेक्टेड रहे। प्राइमर लगाने से आपके मेकअप का फिनिश भी काफ़ी अच्छा हो जाता है और ये लॉन्ग लास्टिंग भी बन जाता है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन। यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैं मेबलिन का Fit Me foundation, one of my favourite foundation. बहुत ही लाइट वेटेड है और इसका फार्मूला भी काफ़ी अच्छा है, बहुत ईजिली स्प्रेड हो जाता है। यहाँ पे मैं शेड यूज़ कर रही हूँ 310। इसे डॉट डॉट करते हुए अपने पूरे फेस पे और नेक पे मैं लगा लूँगी। इसके बाद एक ब्रश की हेल्प से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आप चाहें तो ब्यूटी ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ब्रश का यूज़ कर रही हूँ। दोनों से ही काफ़ी अच्छे से ब्लेंडिंग हो जाती है। दोस्तों, आपको फाउंडेशन को बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है। आप जितने अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे आपके मेकअप का लुक उतना ही अच्छा आएगा। तो आप ब्लेंडिंग के लिए टाइम लें और अच्छे से अपना टाइम लेते हुए ब्लेंडिंग करें।
Don't forget your neck area, उसे भी अच्छे से कवर करें, अपने ईयर्स पे भी लगा लें और अच्छे से ब्लेंड कर लें। ये एक लिक्विड बेस्ड फाउंडेशन है तो इसकी ब्लेंडिंग काफ़ी अच्छे से हो जाती है। मुझे काफ़ी पसंद है ये फाउंडेशन, डेली यूज़ के लिए भी अच्छा है, लाइट वेटेड है और बहुत सारे शेड्स में अवेलेबल हैं तो आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का ही फिट मी कंसीलर। इसे मैं उन एरियाज़ पे लगा लूँगी जहाँ पे मुझे कुछ प्रॉब्लम्स हैं, जैसे डार्क स्पॉट्स हैं, अनइवन स्किन टोन है। इसे मैं अपने अंडर आई एरिया पे लगाऊंगी, अपने माउथ के आसपास के एरियाज़ पे भी लगाऊंगी और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंडिंग के लिए मैं यूज़ करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर। आप चाहें तो ब्रश से भी आप अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं। ब्लेंडिंग आपको बहुत अच्छे से करनी है, मैं अपने हर वीडियो में बताती हूँ, क्योंकि अगर आप जितने अच्छे से ब्लेंडिंग करोगे आपके मेकअप का लुक उतना ही अच्छा आएगा। ये कंसीलर काफ़ी अच्छा है और इसकी ब्लेंडिंग भी बहुत ईजिली हो जाती है। अच्छा खासा कवरेज दे देता है ये आपको। ये लिक्विड बेस्ड कंसीलर है तो अच्छे से ब्लेंड हो जाता है और इसकी कवरेज भी बहुत अच्छी है। इसके बाद इस पुली से अपने आईब्रोज़ को मैं सेट करूँगी और फिर इन्हें फिल करूँगी मैं स्विस ब्यूटी के आईब्रो पेंसिल से। यहाँ पे मैं जो शेड यूज़ करूँगी वो है ब्राउन। काफ़ी अच्छा आईब्रो पेंसिल है, अफोर्डेबल है और इसका फॉर्मूला भी क्रीमी है। मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है। इसके बाद इनसाइड के लूज़ पाउडर से मैं अपने पूरे ही फेस को हल्का सा सेट कर लूँगी। बहुत ही कम लूज़ पाउडर मैंने लिया है और उसे ही पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है। इससे आपका जो बेस है वो अच्छे से सेट हो जाएगा और इसके बाद आप जो भी अप्लाई करेंगे उसकी फिनिश भी काफ़ी अच्छी आएगी। आई शेडो के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Kiko मिलानी की ब्राउन शेड की लिपस्टिक। इसे पहले हल्का हल्का सा अप्लाई करूँगी और अपने फिंगर टिप्स की हेल्प से इसे ब्लेंड करूँगी। फिंगर टिप्स से बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग हो जाती है, आप चाहे तो ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। जितना ज़रूरत हो उतनी लिपस्टिक लगाएं, एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं लगाएं क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो आई का लुक अच्छा नहीं आएगा। इसके बाद स्विस ब्यूटी के पैलेट से ये प्यारा सा पिंक शेड पिक कर रही हूँ मैं और इसे अपने आईलिड पे लगा के हल्का सा ब्लेंड कर लूँगी। बहुत ही प्यारा सा शेड है, बहुत ही अच्छा आई शेडो पैलेट है ये, अफोर्डेबल है और इसके पिगमेंटेशन भी काफ़ी अच्छी है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। इसके बाद ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से मैं हल्का सा कलर्स को ब्लेंड भी कर लूँगी ताकि कोई हार्श एडजस्ट ना दिखाई दे।
यहाँ पे मैं स्विस ब्यूटी का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। इसका एप्लीकेटर काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसका फॉर्मूला मुझे उतना पसंद नहीं आया। मुझे वेट एन वाइल्ड का या फिर मेबलिन का मस्कारा काफ़ी पसंद है। दोस्तों, मस्कारा लगाने से आपकी आंखें काफ़ी खूबसूरत लगती हैं, बड़ी-बड़ी सी लगती हैं और इसका लुक भी बहुत चेंज हो जाता है। आप ट्राई करिएगा मस्कारा। इसके बाद मैं यूज़ करूँगी Blue heaven का ब्लू kajal। काफ़ी अच्छा है, अफोर्डेबल रेंज का है। इसे मैं अपने लोअर लैश लाइन में लगा लूँगी। Blue heaven के जो प्रोडक्ट्स हैं वो अफोर्डेबल हैं, आप ट्राई कर सकते हैं। अपने फेस को कॉन्टोर करने के लिए Makeup revolution के आई शेडो पैलेट से ब्राउन शेड ले लूँगी और इससे मैं अपने फेस का कॉन्टोर करूँगी। आपको कलर्स की ब्लेंडिंग काफ़ी अच्छे से करनी है। मैं अपने चिन एरिया को और नोज़ को भी हल्का सा कॉन्टोर करूँगी। कॉन्टोर करने से आपके फेस को एक डेफिनेशन मिल जाती है और आपके फीचर्स काफ़ी एनहेंस हो जाते हैं। नोज़ के कॉन्टोर के लिए अपने आईब्रोज़ के लास्ट पॉइंट से आप लाइन ड्रॉ कर सकते हैं नीचे की तरफ। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। बहुत इजी है, आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आप आसानी से सीख जाएंगे। ब्लश के लिए मैं यूज़ करूँगी L.A colors का ब्लश पैलेट। काफ़ी अच्छा पैलेट है, पिगमेंटेशन भी अच्छा है। I just love blush. अपने मेकअप को एक फ्रेशनेस देने के लिए मैं ब्लश ज़रूर यूज़ करती हूँ और हमेशा थोड़ा ज़्यादा ही लगा लेती हूँ क्योंकि सबसे पहले ब्लश ही उड़ जाता है। लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी NickaK न्यूयॉर्क की true matte lipstick. यहाँ पे मेरा शेड है wine berry. काफ़ी अच्छा शेड है और बहुत ही लाइट फार्मूला लिपस्टिक है ये। मुझे ये लिपस्टिक काफ़ी पसंद है, लॉन्ग लास्टिंग है और लाइट वेटेड है। हाइलाइटर के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी मेबलिन का Master chrome highlighter. इसे मैं अपने चीक बोन्स पे, अपने ब्रिज ऑफ the nose पे, टिप ऑफ the nose पे, अपने क्यूपिड बो पे और अपने चिन एरिया पे अच्छे से लगा के ब्लेंड कर लूँगी। काफ़ी अच्छा हाइलाइटर है, one of the favourite highlighters हैं, इसे बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। मैं अपने ब्राउ बोन्स को और अपने आईज़ के इनर कॉर्नर्स को भी हल्का सा हाईलाइट करूँगी। And friends, this is my final look. I hope कि ये वाला लुक आप लोगों को पसंद आए। बहुत ही सिंपल है इसे क्रिएट करना। आपने देखा कि कुछ स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं और आपको प्रैक्टिस करना है। आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप मेकअप करना बहुत ही आसानी से सीख जाएंगे।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलती हूँ बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए और प्यार बरसाते रहिए। अगर मेरे वीडियोस आप लोगों को अच्छे लगते हो तो इन्हें ज़रूर लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। Till then bye bye, take care, love you all.